आज मैंने ओटीटी पर एक तेलुगु फिल्म को देखा है जिसका नाम है स्कंदा। ये फिल्म 2023 की है, लेकिन इसका जो हिंदी डब वर्जन है अभी कुछ ही दिनों पहले ओटीटी पर अवेलेबल हुआ है। इस फिल्म में आपको राम पोथिनेनी लीड रोल में नजर में आएंगे और इस फिल्म के जो director है उनका नाम है बोयापति श्रीनू, जो अपने क्रिंज एक्शन सीक्वेंसेस की वजह से लोगों के सामने हमेशा ट्रोल होते हुए आ रहे हैं। तो क्या ये फिल्म आपको पसंद आती है या नहीं, ये जानने के लिए आप ये वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक बने रहिएगा। फिल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर होते हैं उनकी बेटी की शादी चल रही होती है और तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर का बेटा उसकी बेटी को भगा ले जाता है। ऐसे में उसको वापस लेने का काम राम पोथिनेनी को दिया जाता है। तो क्या वो अपने मिशन में कामयाब हो पाता है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों इस फिल्म का रिव्यू मैं आपके लिए एक लाइन में करना चाहूँ तो मैं इतना ही कहूंगा, क्रिंज। ये फिल्म बर्दाश्त के बाहर हो गई थी, एक पल के लिए तो इस फिल्म को देखा नहीं जा रहा था। बोयापति श्रीनू ऐसी ही फिल्मोग्राफी के लिए जाने जाते हैं जहाँ पे अपनी फिल्मों में लाउड बैकग्राउंड म्यूजिक डालना, हीरो को स्लो मोशन में चलवाना, ओवर द टॉप एक्शन डालना और कहानी में कुछ भी दम नहीं। इस फिल्म की जो कहानी है वो इतनी वर्स्ट है कि इसको देखा नहीं जा रहा था, टॉर्चर लग रही थी पूरी फिल्म। और सोचिए कि मैंने तो मोबाइल में फिल्म देखी है तब भी मुझे इतनी टॉर्चर लग रही थी। जिन्होंने इस फिल्म को थिएटर में देखा होगा, बड़े पर्दे पे इसके टॉर्चर को सहा होगा, उनकी क्या हालत हुई होगी मैं इमेजिन तक नहीं कर सकता। इनकी फिल्मोग्राफी में एक पॉलिटिकल एंगल जरूर से होता है जहाँ पे कोई ना कोई चीफ मिनिस्टर दिखाया जाता है, कलेक्टर दिखाया जाता है, आईएएस ऑफिसर दिखाया जाता है और मतलब उनको इतना वर्स्ट तरीके से दिखाया जाता है कि आपको हंसी छूट जाती है। उनकी सिक्योरिटी कोई काम नहीं करती। अपना जो हीरो है वो उनके घर तक चला जाता है, बम फोड़ देता है, गोलियां चला देता है, लेकिन चीफ मिनिस्टर की जो सिक्योरिटी है वो कुछ नहीं करती। उल्टा वो लोग तो हथियार छोड़ के मुक्के से लड़ने के लिए जाते हैं। और क्या मैं बात करूं, अपना जो हीरो है वो एक मुक्का मारता है तो सामने वाला दस फुट दूर जाके गिरता है, हवा में मारता है तो वो हवा में ही उड़ता रहता है, ऐसे हाथ करता है तो हाथ में औजार आ जाते हैं। इतनी वाहियात तरीके से इस फिल्म का प्रेजेंटेशन किया गया है और इनकी सारी फिल्में ऐसी ही होती है। फिल्म की कहानी में कोई लॉजिक नहीं होता, फिल्म के एक्शन सीक्वेंसेस में कोई दम नहीं होता। अगर आप इनकी फिल्में दिमाग लगाकर देखोगे तो आप बर्दाश्त नहीं कर पाओगे और जिंदा नहीं लौट पाओगे। तो इनकी फिल्मों को स्किप ही कीजिए, ऐसी फिल्मों को देखा मत कीजिए। फिल्म में परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो राम पोथिनेनी ने सिर्फ और सिर्फ ओवर एक्टिंग ही की है। पूरी फिल्म में बस बस ऐसे ही एक्सप्रेशन दे रहे थे। वो बोल रहे थे कि मैं एक शेर हूं, शेर दहाड़ेगा तो क्या हो जाएगा। अरे भाई शेर नहीं चूहे लग रहे थे। मतलब पूरी फिल्म में उनका परफॉर्मेंस देखा नहीं जा रहा था। और जो एक्ट्रेसेस है फिल्म में उनका कोई रोल होता ही नहीं है। बस पांच मिनट के लिए जो गान गाने होते हैं, आइटम सॉन्ग होते हैं, उनके दिखाने के लिए ही उनको डाला जाता है। बाकी पूरी फिल्म वर्स्ट है, इसको देखा नहीं जा रहा था। ये तीन घंटे का टॉर्चर है। अगर आपको ऐसी टॉर्चर फिल्में देखना पसंद है तो ये फिल्म आपको जी फाइव पर हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी और ये फिल्म सच में बर्दाश्त के बाहर है। मैं इस फिल्म को दूंगा zero out of ten stars. आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री।